इस साल मोसम की अनकूलता और मौनस्टून की अच्छी बारिश के चलते खरी फसलों के बंपर उत्पादन की उमीद है राजस्थान के बारा जिले में इस साल सबसे ज्यादा दो लाख चोवन हजार हेक्चर में सोया बीन की सोईंग की गई है इसके बाद रुकर हुई बारिश से तीन लाख मिट्रिक टंस से ज़्यादा उत्पादन की संभावना है इससे करीब 14 अरव रुपई से ज्यादा का व्यपार होगा जिले में सोया बीन की बॉआई जून और जुलाई में हुई थी जिले में इस बार सभी फसलों की बॉआई सफल रही और कहीं भी किसानों को दोबारा रुप बॉआई की जरूरत नहीं पड़ी जिले में समय समय पर हुई बारिश ने नमी बरकरार रखी इसके साथ ही किसानों की ओर से भी कीट नाशक दवाईयों का प्रयोग किया गया जिससे इस साल अब तक सोया बीन में कोई कीट परकॉप नहीं है धूप की अनकूलता रहने से अभी तक इलियों का परकॉप भी दिखाई नहीं दिया है वही राजस्तान के बारा जिले में अब बीस समबर से सोया बीन की कटाई का कार्या होगा सबसे पहले शाहबाद शेतर में सोया बीन की कटाई का कार्या होगा और इसके कारण 25 सितंबर तक जिले की मंडियों में नई सोया बीन की आवक आने की उमीद है क्रिशी विभाग के अनुसार मोसम इसी प्रकार अनकूल रहा तो पैदावार में भी 25 से पच्चेस फिसद की व्रिदी समबव है सितंबर अक्तूबर में जब नई सोया बीन की आवक मंडियों में होने लगेगी तो नमी होने के कारण भाव में और कमी की संभावना रहेगी लेकिन पिछले साल सोया बीन के भाव में आई तेजी से किसानों को इस बार भी अच्छी भाव मिलने की उमीद है जिले में इस साल 2,24,000 हेक्टर में सोयाबीन की बुआए की गई थी क्रिशी विभाग के रुसार इस साल मोसम के अनकूलता में से प्रती हेक्टर में 12-14 कुईंटल उतपादन होने की संभावना है अगर एक हेक्टर में 12-14 का उतपादन भी माना जाए तो इस बार 3,48,000 मिट्रिक टन सोयाबीन उतपादन की संभावना है ऐसे में अगर अगामी दिनों में मोसम अनकूल रहा तो जिले में सोयाबीन का रिकोर्ड उतपादन हो सकता है वही शहर सितक्रिशी उपज मंडी में पिष्टे साल इस समय सोयाबीन का धिक्तम बाव 55,000 रुपे रहा था और इस बीच सीजन में सोयाबीन 8,000 रुपे तक भी की थी लेकिन वर्तमान में सोयाबीन के भावों में गिरावट है मंडी व्यपारियों का कहना है कि सरकार की और से पामोयल का आयात किया जा रहा है जिसके कारण सोयाबीन के भावों में गिरावट है पिछले साल के मुकाबले वर्तमान में 500 रुपे प्रतिक विंचल की भावों में गिरावट देखने को मिली है वहीं पिछले हफ्ते मड्यों में सोयाबीन 445-5111 रुपे के बीच बिकता हुआ दिखाई दिया था और एवरेज भाव 4700 रुपे रहा था वहीं जिले में इस साल 254,000 हेक्चर में सोयाबीन की बॉई की गई थी अगामी दिनों में अगर मोसुम अनकूल रहा तो जिले में सोयाबीन के बंपर उत्पादन की संभावना है